अब स्टेड लाइन में आपका स्वागत है आज हम आपको प्रैमनगर के उस पुल पे लाए हैं जिसकी इनाग्रेशन जो है 1966 में जमो कश्मीर के पहले चीफ मनिस्टर जीम सादिक ने की थी मैं अपने कैमरा मेंन से कहूंगा कि वो आपको यह जो यहां पर लिखा हुआ है कि 460 फीट यह पुल लंबा है 1966 में यह पुल जो है यह तामीर इसकी हुई है 1996 में यह पुल बना है लगबग इस वकत अगर हम कैलकूलेशन करें तो 45-50 साल इस पुल को बने हुए होए है लेकिन मैं अपने camera man को साथ में ये भी बोलूँगा कि वो दिखाएंगा आपको कि ये जो तारे हैं जिस से पुल जो है ये जुड़ा हुआ है पुल जो है वो टिका हुआ है वो जो है उसके nut जो है बीच में जो है वो खुले हुए हैं साइड के दो नट जो हैं वो लगे हुए हैं लाग तो इसको लगा हुआ है दोनु साइड से लेकिन नट जो है इसके कमजोर है वो जो है वो गिरे हुए हैं इसके आगे हम इस पूल की आपको जो है वो दास्तान बताएंगे इस पूल की जब हम इंट्री करते हैं तो ऐसा बहुत खस्ता हालत में है, इस पूल की हालत जो है, वो काफी ज़दा कमजोर है, ये तार आप यहां से देख सकते हैं, बिल्कुल ढिली डाली तार है ये, कभी भी तूट सकती है, इस साइड में अपने कैमरा में इसे कहूंगा, यहां पर ये आपको दिखाएंगे कि ये जो ह यहां पर स्टार्टिंग में ही, हम देखते हैं कि ये पूल जो है, इसकी लकड़ी जो है, वो कमजोर है, मेरे हिलाने से जो है, ये सारा पूल जो हिल रहा है, मैं खुद भी इस पूल के उपर खड़ा हूँ, मैं भी इस पूल के हिलने से जो हिल रहा हूँ, उसके अलावा म अपने कैमरा में इंसे कहूंगा कि वो आपको दिखाएगा यह पूल जैसा कि हमने पहले ही कहा 460 फीट की उचाई पे जो है यह पूल बनाया गया है नीचे जब हम यहां से देखते हैं तो दर्याए चिनाब जो है वो नजर आता है हमारी दाइं या बाइं साइड हम बात करें तो दर्याए चिनाब जो है वो तेज रफ्तार से चलता हुआ यहां से नजर आता है उसके अलावा यहां पर हम देखेंगे कि यह यहां पर लकडी बीच में टूटी हुई है यहां पर अगर इनसान कोशिश करें बच्चा चोटा जो उसका पैर यहां पर जा सकता है बच्चा जो है वो यहां से गिर सकता है उसके अलावा हर जगा से जहां से भी हम देखते हैं ये पुल तोटा हुआ है, इसकी लकड़ी कमजोर है इसकी तारें कमजोर हो चुकी है 40-50 साल अगर इस पुल को हो गए है तो अब इसका कमजोर होना जायज है लेकिन आई तक आई तक इस पूल की तरफ किसी ने नाजरे सानी नहीं की है किसी ने इस पूल की तरफ जो तवज़ा नहीं की है जब हमने यहां के नागरिकों से यहां के लोगों से जानने की कोशिश की तो उन्होंने माइक पे आने से इंकार कर दिया उन्होंने ये कहा कि आई से पहले भी हमने बड़े इंट्रू यहां पर दे हैं, बड़े यहां पर जनलिस्ट आये थे, रिपोर्टर आये थे, जुनने हमारी नियूज़े यहां से ली थी, लेकिन आई तक इस पूल के उपर काम कोई नहीं हुआ है, आज भी यह पूल जो है, जैसे पांच या चादस साल पहले था, आज भी यह उसी हालत में है, कोई एक पैसे का काम इस पूल के उपर जो है, वो नहीं हुआ है, जब तेज हवाएं यहां पर चलती है, तो इनसान को जहे वो एक अजीब किसम का धर जो है, यहां पर लगता है, इस वक्त भी यहां पर हम देखते हैं, यह जो लकड़ी है, वो बीच में टूटी हुई है, खड़े जैसे इसमें जो है, वो नजर आते हैं दूर से, थोड़ा बहुत जो लोकल लोगों ने यहां पर इसके उपर काम किया है, थोड़े फटे जैसे लगाएं हैं, उसके अलावा यहां पर आप हाएंगे कैमरा मैन मेले, यहां पर तूटा हुआ है, यह जो है, जो इसकी चार दिवारी एक तरह से हम लगड़ी की कहेंगे, तो यह भी जो है काफी ज़्यादा कमजोर है, अगर थोड़ा जोर से इसको जो हम इनसान, हम इसको जो हिलाते हैं, तो यह पूरा का पूरा पू पूरी समझे, क्योंकि इस पूल के उस साइड जब हम बात करते हैं, तो लगबग इसके उस साइड जो है, तीन गौर्मिट हायर स्केंडरियां, पांच प्राइवेट सुकूल जो है, और एक जड़ियो आफिस गुनना जो है वो उस साइड पढ़ता है, यह गौर्मिट के यहां से जो है वो चलने से कत्राता है, दो-दो इनसान यहां से हाथ पकड़ कर जो है चलते हैं, अगर कभी ज्यादा रश अगर इस पूल पे हुआ, तब भी इनसान को यह खत्रा रहता है कि शाइड यह पूल कहीं हमें लारा ना दे, कहीं नीचे गिरा ना दे, मुझे मैं यहां पर आपने कैमरा में से कहूंगा, वो आपको दिखाएगा, कि बिल्कुल यह एरिया जो है वो खाली है, यहां से छोटा बच्चा हाथ छोड़ कर यहां से गिर सकता है, इस साइड भी इस पूल की यही हालत है, कोई साइड में इसकी जो बॉंटरी लाइन नहीं की गॉर्मिट से यह रिक्वेस्ट करते हैं, कि वो मीडिया के माधियम से कि वो इसके जो है, इसके उपर काम करें, इसको या तो रिपियर करें, या तो इसका कोई दूसरा तरीका निकाले, ताकि यह पूल जो है, वो मजबूत बने, यहां पर चलने वालों को आसानी हो, और वो इस पूल के उपर जो आराम से चल सके बिना किसी खौब के, बिना किसी डर के, अपने मेजबान को दीजे इजाज़त दुबारा, फिर आपके साथ किसी नई खबर के साथ रूब और होंगे, तब तक के लिए शबाख है